पहली कोशिश में वहें बम मुश्किल पांच अंकोश रियंदम कट ओफ में जगा बनाने में अस्रफल रहे फिर भी उन्होंने के इस प्रकार अपने दृत्य प्रयास में खुद में सुधार किया और एक आई-एस बन गया आई जानते हैं आज की इस वीडियो में तो नमस्क आप सभी का स्वागत करती हूं प्रवात एक्जान के यूट्यूब चैनल पर यह कैसा प्लाटफॉर्म है जहां आपको मिलती है सभी कॉम्पेटिटिव एक्जाम से संबंधिन में पूंचानकारिया जो आपको किसी भी एक्जाम में सर्फल होने में मदद कर सकती है अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही हमारे समी वीडियो उसको सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन जरूर दो चलिए मेरा किसी देरी के शुरूआत करते हैं आज की इस वीडियो क दोसरी बार दे यूपीएसे की परिक्षा के दोरान उन्होंने उन शेत्रों को पहचाना जहां उनके लिए सुधार की अच्छी खासी गुंजाईश थी लिहाजा बहां उन्हें और ज्याद प्रयास करने थी वह अपने दिमाग के भीतर लक्षियों का पीछा कर रहे थे न इंट्रव्यू तक में भी पांच से दस अंकों के सुधार की गुंजाईश थी लिहाजा उन्होंने निबंद और वैकलपिक विशे पर ज्यादा ध्याद देते हुए अपने समय को बाट लिया जियस में ज्यादा अंकल लाने के लिए उन्होंने मूल्य परक्सामंगरी को इखटा करने के कोशिश की आखिरकार उन्हें वैकलपिक पेपर भी इसका बहुत अच्छा फल भी मिल गया जीयस के बाकी पेपर्स को मिला कर उनके पूरे टर्म के यंग पिछले साल के मुकाबरे कुछ कम थे लेकिन तुलनार्प मगरूप से उन्हें पक्का यकीन हो गया है कि उनका सबसे अच्छा पेपर निबंद काई था चलिए इसे खुद के लिए एक अंसुल्ची पहली बान सकते हैं साक्षाकार में भी उन्हें पहले के मुकाबले छे अंग ज्यादा मिले तो कोल मिला कर यह है कहना सही था कि निबंद के पेपर के लावन उन्हें जिन ज का बारीकी से विशलेशन करें उनको सुधारने के लिए द्रंता और निष्ठा से की गई मेहनत से आपको सिवल सर्विस परिक्षा के अशांत पानी में अपनी नईया पार लगाने के निश्य तोर पर मदद मिलेगी इमानदारी से कहीं तो सिवल सर्विसेस के लिए उन्हो कि पेशक कितनी भी चुनौतिया सामने आई हूं उन्होंने तैयारी के दौरान कभी भी खुद को लक्ष से भटकते हुए नहीं पाया मनोविग्यान के मताबि लक्षे हासिल करने के लिए अपने होसले को बार-बार मजबूती के साथ सहारा देनी की ज़रूरत पड़ती है लहाजा वह कहेंगे कि मेरे लंबे और छोटे समय के लक्षे हमेशा सपष्ट थे यह चुनाटी पूर्ण लेकिन हासिल करने योगी था क्योंकि वह हमेशा इसे पाने का प्रयास कर चुके थे बुरे नतीजे लाकर ज्यादा निराश होने के दुश्चक्र के उलट में किस्मत वाला था कि अपने लक्षे को पाने और ज्यादे से ज्यादा प्रेणना वाली मालसिक स्तिती में थे यह उन पर गुजरने वाली दिन में सुधार की तरफ ले गया जिसके बाद उनके अंदर यह एसास जागा कि वह अपने अंतिम लक्ष के नस्दीग है इसने उनके होसले को बनाय रखा वे हैं इसका थोड़ा बहुच्छे सकनाटनक सोच और सचेत मन्स भेज सिवल सर्विसेस को चुनने के लिए अपने फैसले को भी दीना चाहती है उन्होंने सेवल सर्विसेस जैसे अनिशेताओं से भरी परिक्षा की तयारी के लिए अपनी अच्छी खासी तनख्वावाली नौकरी तक छोड़ दी क्योंकि यह होश हवाज में किया गया फैसले था लिहाजा उन्होंने करीब 28 महीनों तक लगातार एक ही जैसी दिन चर्याजीने की बाब जूद तयारी वाले चरण में किसी तरह का दबाव महसूस नहीं किया लिहाजा अगर आपका अंदुरुनी होसला जबर दस्त है और आपके अंदर सफल होने की चिंगारी जल रही है तब ही आप इस सफर को जानी रख सकती है तो यह थी आज की सक्से स्टोरी आप कौन से ISE IPS की सक्से स्टोरी सना चाते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसी के साथ अगर आप भी UPSC की तई आरी कर रहे हैं तो प्रभात प्रकाशे लेकर आए हैं आपके लिए कुछ उनिंदा किताबें जैसे All About UPSC ए एक्जाम मुझे बना है UPSC टॉपर Government of Indian welfare scheme और सिक्टी सक्सेस्टोर आइस ओफिसर्स की प्रिरकहानियों के साथ अगर आप उन सबी किताबों को मंगवाना चाहते हैं तो आप उन्हें Amazon या Flipkart से मंगवा सकते हैं साथी स्क्रीन पर दिये गए नमबर पर संपर्ट करके आप उन्हें ओर्डर भी कर सकते हैं तो उमेद हैं आप से पर मुलाकात होगी प्रभात एक्जाम के YouTube चैनल पर तब तक के लिए नमश्कार